देखिए करिश्मा जी रिद्धी पढ़ाई में हुश्यार लड़की है पर आजकल उसका पढ़ाई में बिल्कुल ध्यान नहीं है मैम अब से मैं रिद्धी पर अच्छे से ध्यान दूँगी और वो पहले जैसे ही अच्छी पढ़ाई करेगी रिद्धी पढ़ाई में हुश्यार लड़की है पर आजकल उसका पढ़ाई में बिल्कुल ध्यान नहीं है रिद्धी बेटा क्या हुआ बेटा ऐसे मू लटका कर क्यों बैठे हो ममा आजकल मुझसे ठीक से पढ़ाई नहीं हो पा रही है पता नहीं क्यों आरे तो इसमें इतना उदास होने की क्या ज़रूत है ये लो ये एक जादूई और लख्की पैन है इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा क्या सच में ममा ये एक जादूई पैन है हाँ वीटा पर इसका भी एक रूल है क्या पर कैसा रूल तुम्हें पढ़ाई पर भी अच्छे से ध्यान देना होगा तभी ये अपना वर्थ करेगा अच्छा फिर तो मैं पढ़ाई पर बहुत अच्छे से ध्यान दूँगी हम ये लो चलो आप अपनी पढ़ाई करो मुझे किचिन में कुछ काम है मैं जाती हूँ ठीके ममा अरे वाँ अब मैं भी अच्छे से पढ़ाई करूंगी और अच्छे नमबर भी लाऊंगी इस पैन को मैं हमेशे अपने पास ही रखूंगी ममा ममा हाँ बीता क्या हुआ ममा आज का मेरा टेस्ट पेपर बहुत अच्छा गया सिफ और सिफ इस पैन की वज़े से अब अच्छा हाँ ममा आपने सही कहा था ये पैन सच में जादू ही है और लखी भी इसी की वज़े से वापस आज मेरे टेस्ट पेपर में बहुत अच्छे नमबर आए है ये पैंट सेट में ममा बहुत लगी है हाँ बीटा ये तो बहुत अच्छी बात है हाँ ममा अब मैं जाती हूँ और इससे और भी अच्छी से पढ़ाई करती हूँ अरे मेरा पैन क्यों नहीं मिल रहा है मैंने यहीं तो रखा था ममा बीटा क्या हुआ ममा मेरा पैन नहीं मिल रहा है आपने कहीं देखा क्या आज मेरा हिंदी का टेस्ट है और मुझे मेरा पैन नहीं मिल रहा है हाँ तो बेटा कोई बात नहीं मिल जाएगा आपका पैन आज का टेस्ट आप किसी और पैन से दिया हो पर ममा वो मेरा लखी पैन है उसके मिना मेरा टेस्ट अच्छा नहीं जाएगा बेटा पढ़ाई तो आप पहले भी करते थे तब भी एक्जाम होती थी टेस्ट भी होते थे फिर भी आपके अच्छे नमबर आते थे ना तब आपके पास वो जादू या लखी पैन था नहीं ना इसका मतलब आप अपनी महनत से अच्छे नमबर लाते थे किसी पैन की वज़े से नहीं पर ममा मैं अरे बेटा आपने टेस्ट के लिए पढ़ाई और तयारी की है ना तो फिर आप जाओ और अच्छे से अपना टेस्ट दिखर आओ जाओ अरे अब क्या होगा उस पैन के बीना मेरा टेस्ट अच्छा जाएगा या नहीं पर ममा कह रही है इसलिए मुझे जाना ही होगा बेटा मुझे ही करना बहुत जरूरी था ममा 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 जल्दी आओ हाँ बीटा क्या हुआ ममा आज मेरा टेस्ट बहुत अच्छा गया आपने सच्छी बोला था अच्छा और क्या कहा था मैंने जो भी होता है वो सिब अपनी मैनत से होता है अच्छा फिर तो ये लक्की पैन जादूई पैन किसी कामका नहीं है है ना हाँ पर अब ये मेरे किसी कामका नहीं है क्यूंकि ममा अगर हम अच्छे से पढ़ाई पर ध्यान देंगे तो किसी जादूई पैन और लक्की पैन की जरूरती नहीं है यह हुई ना बाद तो देखा आप लोगोंने कभे-कभे हम किसी चीज को लेकर मान बैठते हैं कि वो लखी है उसकी वज़े से ही सब कुछ अच्छा हो रहा है जबकि असल में सब कुछ आपकी मेहनत से ही होता है है ना? हाँ इसलिए आप भी मेरे चैसी गलती बिलकूल मत करना ठीके?